कार प्यारे विद्यार्थियों मैं हूं डक्टर विनोथ मार तथा आप देख रहे हो सोमी दयानंद नेच्छरोपैथी होस्पिटल के चैनल को दोस्तों जिसको भी पत्री है उस कहीं भी चाहे किड्नी स्टोन है चाहे आपको गाल ब्लडर स्टोन है है उसके लिए आज हम बैस्ट रासन के बाथ करेंगे विवर भी बूथी का आसंद है यह ऊपूर है उसके आपकी बूड़ी में फ्लेक्सिumn Dollauty जो है ति अटके श्ट्रोमेक से बहार निकल जाता है। अजने हम आसन करते हैं जो हमें आवश्चक हैं इसके लिए। सबसे पेले है चक्रासन। इससे कि है आपका यह पेट भूम जाता है। जिससे फ्लेक्सिबिल्टी बहुत बढ़ जाती है। आप की probability जो है वो बढ़ जाती है पत्थे को निकाल लेंगे यहां हमने बैठ गए और यह हमने इधर किया यह किंति शू काई दी हमने एक टोज दी शुआ पांचित स्काट नहुंत तस्किया नंबारत में चोटा फंद्रा सोला स्काराग आराख निस्टीट इस्ट राइश थे इस्टू इस्टाइफ अधित्ती उकति सिर्फ एक मेंट साथ तक आपने गिंति करें हैं ओके इससे आप कर लोगी है अब हम दूसरा आसन करते हैं चकर के बाद धनूर आसन यह होता ना धनूर तीर कमान कमान गनानी हमने तो यहां मैं बैठ गया अब इस को खीतना है हुआ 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 है ओके सिर्फ थर्टी सेकेंड फिर एक मिन्ट तक बढ़ा दीजिए इससे भी आपको फ्लेक्सिबिल्टी आएगी अब हम कोबर आसन करते हैं पुजंग आसन यहां हो गया हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है है हुआ है थर्टी सेग्ड इसको खाय लो आप अब यह तीन हो गए आसन चोथा है जो आपको आसन करना चाहिए गाल ब्लडर स्टोन को निकालने के लिए बोड़ी को फ्लेक्सिबल करना है तो आपको सर्वांग आसन करना चाहिए दिखिए यह बोड़ी है इसको हलकी तरह हमने फीच लेना है इसको फुल भी कह सकते हूं जाता है और एल शेफ हाफ भी कर सकते हूं इदर तक भी लेकर जा सकते हूं तो यह है हमारी होगे चार और पांच वह है वैजर असन यह हमने यहां किया और इधर बैठ गए ओके तो यह हमने लगबग लगबग पांच वास्तन ऐसे बताई हैं जिससे आपका जो यह पीट है बहुत ही फ्लेक्सिबल हो जाएगा उसमें लचका जाएगी जब लचक आती है तो जो डस्ट है बोडी में रहता नहीं है वो बोडी से बहार चला जाता है ओके तो उमीद है कि आप अपनी बोडी में ऐसी फ्लेक्सिबल्टी लेके आओगे यदि यह वीडियो अच्छा लगा है लाइक तथा शेयर कीजिए अभी तक चैनल को सब्सक्रा बोग देनी है नीचे दे सकते हो कोई इबुक लेनी है हमारी तो वो ले सकते हूँ आप सब ने इस वीडियो को देखा आप सब का बहुत-बहुत धर से धन्यवाद थेंक्यू